आज हम इस वीडियो में bihar daroga mains exam के लिए मॉडल practice set लगाने वाले हैं। इससे पहले मैंने edu teria के दो practice set लगवा चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, वहां से जाकर आप दोनों वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में नेपा नगर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? पहला ऑप्शन है शक्कर मिल, दूसरा समाचार पत्र कागज की factory, steel plant, heavy engineering plant. तो मध्य प्रदेश का नेपा नगर समाचार पत्र कागज की फैक्ट्री के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। भारत के प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार की कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? तो भारत के प्रधानमंत्री के लिए उम्मीदवार की कम से कम 25 वर्ष आयु होनी चाहिए। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। गांधी जी ने दांडी मार्च 1930 ईस्वी में इन किनके विरोध में किया? तो गांधी जी ने दांडी मार्च 1930 ईस्वी में नमक पर टैक्स अधिरोपण के विरोध में किया। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। एक विद्युत सर्किट में एक फ्यूज तार का उपयोग किया जाता है संचारण में विद्युत ऊर्जा के खर्च को कम करने के लिए, वोल्टेज के स्तर को स्थिर रखने के लिए, सर्किट में प्रवाहित होने वाले अधिक विद्युत को रोकने के लिए, विद्युत तार को अधिक गर्म होने से बचाने के लिए। तो विद्युत सर्किट में फ्यूज तार का उपयोग सर्किट में प्रवाहित होने वाले अधिक विद्युत को रोकने के लिए किया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस शहर से किया था? तो बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन क्रांति के विद्रोह का नेतृत्व लखनऊ से किया था। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे बड़ा मुर्गी उत्पादन का निर्यातक करता है? यूएसए, चीन, ब्राजील, इंडोनेशिया। तो चीन मुर्गी उत्पादन का सबसे बड़ा निर्यातक करता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर।
निम्नलिखित में सबसे अधिक सोना किस देश में उत्पादन किया जाता है? चीन में, दक्षिण अफ्रीका में, ब्राजील में, भारत में। तो चीन में सबसे अधिक सोना उत्पादन किया जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन काकोरी षड्यंत्र केस से संबंधित है? शाहनवाज खान, अशफाक उल्लाह खान, अब्दुल कलाम आजाद, भगत सिंह। तो अशफाक उल्लाह खान, ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। अशफाक उल्लाह खान काकोरी षड्यंत्र केस से संबंधित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका? कुमार गुप्त, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय। तो स्कंदगुप्त ने भारत पर हूणों के आक्रमण को रोका था। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। भारत में सबसे अधिक किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? लेटेराइट मिट्टी, काली मिट्टी, एलुवियल मिट्टी, मरसी मिट्टी। तो भारत में एलुवियल मिट्टी सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate, sodium bicarbonate, sodium chloride, sodium hydroxide. तो बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। वायुमंडल के किस भाग में ओजोन की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है? आइनोस्फीयर में, मेजोस्फीयर में, स्ट्रेटोस्फीयर में, ट्रोपोस्फीयर में। स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय निम्नलिखित में से किसकी शिक्षाओं द्वारा फैला था? संत तुकाराम, संत ज्ञानेश्वर, समर्थ गुरु रामदास, चैतन्य महाप्रभु। तो महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय संत ज्ञानेश्वर के ज्ञान से फैला था। तो ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। नाबार्ड का नाम है, नाबार्ड का क्या नाम है? तो नाबार्ड को कृषि सहायता के लिए विशेषित बैंक कहा जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा।
बेकरी में ब्रेड बनाने के लिए यीस्ट का उपयोग क्यों किया जाता है? बेकरी में ब्रेड बनाने के लिए यीस्ट का उपयोग ब्रेड को मुलायम तथा लचीला बनाने के लिए किया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। चीन की राष्ट्रीय पार्टी कुओमितांग की स्थापना की थी। तो चीन की राष्ट्रीय पार्टी की स्थापना किसने की थी? सन यात सेन ने कुओमितांग पार्टी की स्थापना की थी। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची में शामिल नहीं है? तो मछली उद्योग संघ सूची में शामिल नहीं है, बाकी तीनों संघ सूची में शामिल है। तो ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। जिबूती परीक्षा क्या है? जिबूती परीक्षा एक डॉक्टरी परीक्षण की तकनीक जिसमें कोष तथा तंतुओं की सहायता ली जाती है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से पदार्थ में ऊर्ध्वपातन होता है? तो ऊर्ध्वपातन की घटना कपूर में होती है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में हड़प्पा संस्कृति का कौन सा जानवर सील तथा टेरिकोटा कला को प्रदर्शित नहीं करता है? तो राइनोसेरस सील तथा टेरिकोटा कला को प्रदर्शित नहीं करता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। कपड़े के क्षेत्र में निम्नलिखित में से भारत किस राज्य में सिल्क का उत्पादन भारत के कुल उत्पादन का 50 प्रतिशत है? तो सिल्क उत्पादन का भारत के कुल उत्पादन का 50 प्रतिशत कर्नाटक में है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा, कर्नाटक। परंपरागत नृत्य मोहिनीअट्टम किस राज्य का नृत्य है? तो मोहिनीअट्टम केरल राज्य का नृत्य है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। टेलीफोन लाइन से होकर कौन सी ऊर्जा गमन करती है? टेलीफोन लाइन से होकर इलेक्ट्रिकल ऊर्जा गमन करती है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। काराकोरम हाईवे जोड़ता है। काराकोरम हाईवे पाकिस्तान तथा अक्साई चीन को जोड़ता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। जर्मनी का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? जर्मनी का लौह पुरुष ओटो वॉन बिस्मार्क को कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से समाज के किन दो वर्गों पर बुद्ध का सर्वाधिक प्रभाव था? तो समाज के व्यापारी तथा योगी पर बुद्ध का सर्वाधिक प्रभाव था। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। भारतीय संविधान में निर्देशात्मक नियमों का समावेश निम्न स्थापन के लिए किया गया। सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र के लिए भारतीय संविधान में निर्देशात्मक नियमों का समावेश किया गया। सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र, ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? तो गुरु नानक की जीवनी गुरु अंगद देव, ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। गुरु अंगद देव ने ही गुरु नानक देव जी की जीवनी लिखी थी। भारत में उच्च न्यायालयों की कुल कितनी संख्या है? भारत में उच्च न्यायालयों की कुल 21 संख्या है, टोटल 21 उच्च न्यायालय हैं। भारत के पड़ोस में घोड़े की नाल जैसे आकार वाले मूंगे का द्वीप समूह है। लक्षद्वीप में घोड़े की नाल जैसे आकार वाले मूंगे का द्वीप समूह है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। विश्व का प्रसिद्ध सेरेंगेटी वन्य प्राणी अभ्यारण्य है। विश्व का प्रसिद्ध सेरेंगेटी वन्य प्राणी अभ्यारण्य तंजानिया में है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। भारत में सबसे बड़ा नदी मुख किस नदी के मुख पर है? भारत में सबसे बड़ा नदी मुख हुगली नदी के मुख पर है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से आंखों के कौन से दोष को ठीक नहीं किया जा सकता है? तो आंखों में वर्धनता को ठीक नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। अनोखी वनस्पति और जीव जंतुओं का घर के रूप में प्रसिद्ध विश्व की सबसे बड़ी नदी योजना अमेजन निम्नलिखित किस देश में अवस्थित है? तो अमेजन ब्राजील में अवस्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु है? तो सबसे भारी धातु यूरेनियम है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नांकित में मौद्रिक नीति का अप्रत्यक्ष उपकरण है। मौद्रिक नीति का अप्रत्यक्ष उपकरण वैधानिक तरलता अनुपात। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा, वैधानिक तरलता अनुपात।
स्थानों को जोड़ने वाली समवर्षा योग रेखाओं का नाम है। तो स्थानों को जोड़ने वाली समवर्षा योग रेखाओं का नाम समवर्षा रेखाएं हैं। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। विक्टोरिया प्रपात निम्नलिखित में से किस नदी पर है? विक्टोरिया प्रपात जाम्बेजी नदी पर है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में हट्टी सोने की खान स्थित है? तो हट्टी सोने की खान कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। पारा में ध्वनि की चाल किस दर से यात्रा करती है? पारा में ध्वनि की चाल 1450 मीटर पर सेकंड की दर से यात्रा करती है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। सूर्य तारों के जिस परिवार से संबंधित है उसे जाना जाता है। सूर्य तारों से सुपरनोवा परिवार से संबंधित है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। हैदराबाद के रजाकार आंदोलन का क्या उद्देश्य था? हैदराबाद के रजाकार आंदोलन का अपेक्षाकृत बड़ा तेलंगाना राज्य बनाना उद्देश्य था। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। ओलंपिक खेलों में भारत द्वारा हॉकी का पहला स्वर्ण पदक निम्नलिखित किस वर्ष जीता गया था? तो हॉकी में भारत का पहला स्वर्ण पदक 1928 ईस्वी में जीता गया था। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। लेखन की आधुनिक तमिल शैली का पिता निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? तो लेखन की आधुनिक तमिल शैली का पिता सुब्रमण्यम भारती को कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। कोपा अमेरिका कप किस खेल से संबंधित है? कोपा अमेरिका कप फुटबॉल से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से ऐसे कौन से राष्ट्रपति थे जो All India Railway Men's Federation से भी संबंधित थे? तो बी आर गिरी ऐसे राष्ट्रपति थे जो कि ऑल इंडिया मेंस फेडरेशन से भी संबंधित थे। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी वायु को ग्रीन हाउस वायु कहा जाता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रीन हाउस वायु कहा जाता है।
निम्नलिखित किस वस्तु के निर्यात से भारत को सर्वाधिक विदेशी मुद्रार्जन होता है? तो चाय के निर्यात से भारत को सर्वाधिक विदेशी मुद्रार्जन होता है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। आधुनिक समय में विधि का एकमात्र साधन है। तो आधुनिक समय में विधि का एकमात्र साधन विधानमंडल है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? तो अरुणाचल प्रदेश की सीमा चीन से जुड़ी हुई है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। सभी भारी रेडियो सक्रिय तत्व अंतिम रूप से परिवर्तित होते हैं। तो सभी भारी रेडियो सक्रिय तत्व अंतिम रूप से सीसा में परिवर्तित होते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन बी। मैनग्रोव किसे कहा जाता है? तो मैनग्रोव लवण कक्ष का एक प्राकृतिक वन को कहा जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। पी एस एल वी शब्द संक्षेप का तात्पर्य है। पी एस एल वी शब्द संक्षेप का तात्पर्य पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार शनि ग्रह के कितने उपग्रह हैं? नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार शनि ग्रह के सड़सठ उपग्रह हैं। ऑप्शन के अनुसार। अबिंदुकता मानव शरीर के किस भाग और क्षमता को प्रतिकूलतः प्रभावित करती है? अबिंदुकता मानव की आंख और दृष्टि को प्रभावित करती है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। विवृत स्थान भित्ति किसे कहते हैं? तो विवृत स्थान भित्ति खुले स्थान का डर को कहा जाता है। समुद्री ककड़ी निम्नलिखित में से किसे इंगित करता है? समुद्री ककड़ी निम्नलिखित में से एक समुद्री अकशेरुकी को इंगित करता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा जहरीला सांप किसे माना जाता है? विश्व का सबसे बड़ा जहरीला सांप किंग कोबरा को माना जाता है। प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक मेघनाथ साहा निम्नलिखित किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए जाने जाते हैं? तो सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक मेघनाथ साहा खगोल भौतिकी के लिए जाने जाते हैं। ऑप्शन बीस का राइट उत्तर हो जाएगा।
एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? एशिया की सबसे लंबी नदी यांगटी सिक्यांग है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। फल उत्पादन में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है। तंबाकू के निर्यात में भारत का विश्व में द्वितीय स्थान है। तो केवल एक कथन सही है और दूसरा कथन गलत है, तो ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्न में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो भारत का राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं करता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। सार्क दक्षिण एशियाई प्रादेशिक सहयोग संगठन के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो सार्क सदस्य देशों की संख्या सात है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। किन दो तिथियों को दिन और रात बराबर होते हैं? तो 21 मार्च और 23 दिसंबर को दिन और रात बराबर होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। वेदों की संख्या है, वेदों की कितनी संख्या है? तो वेदों की संख्या चार है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। भारत का National Atlas and Thematic Mapping Organisation निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो भारत का National Atlas and Thematic Mapping Organisation Kolkata में स्थित है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो शिक्षक दिवस पाँच सितंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश सरकार के प्रशासनिक कार्य संपादन को सरल बनाने के लिए भारत में शिक्षा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी का आरंभ किया? तो लॉर्ड मैकाले ने भारत में शिक्षा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी का आरंभ किया। निम्नलिखित किस वर्ष भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त कर भारतीय प्रशासन का नियंत्रण सीधा ब्रिटिश ताज के अंतर्गत हस्तांतरित कर दिया गया?
तो अठारह ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त कर सीधा ब्रिटिश ताज के अंतर्गत हस्तांतरित कर दिया। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू में वर्धा में सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की गई थी? तो वर्धा में सत्याग्रह आश्रम की स्थापना महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने समय में लौटा दिए जाने चाहिए? तो राज्यसभा को लोकसभा को धन विधेयक चौदह दिन में लौटा देने चाहिए। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। स्वर्ण निम्नलिखित में से किस पदार्थ में घुल जाता है? तो स्वर्ण एक्वा रेजिया में घुल जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। आयनी यौगिकों से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। आयनी यौगिक एल्कोहल में अविलेय होते हैं। ठोस अवस्था में आयनिक यौगिक विद्युत के उत्तम चालक होते हैं। तो आयनी यौगिक एल्कोहल में अविलेय होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। केवल एक कथन सही। दिया सलाई के विनिर्माण में प्रयुक्त मूल तत्व होता है। तो दिया सलाई के निर्माण में फास्फोरस मुख्य तत्व होता है। निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति विलंबित रक्त स्कंद का एक शर्त है? तो विलंबित रक्त स्कंद का एक शर्त हीमोफीलिया है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी चीज भूमिगत खाद्य तना है? तो भूमिगत खाद्य तना अदरक है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। हॉटमेल का सृजन निम्नलिखित में से किसने किया था? हॉटमेल का सृजन सबीर भाटिया ने किया था। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। जंप बॉल शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो जंप बॉल शब्द बास्केटबॉल से संबंधित है। सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। एटीएम का विस्तार रूप है automated teller machine. Option C इसका राइट उत्तर हो जाएगा। फ्लॉपी डिस्क में होती है। फ्लॉपी डिस्क में छिहत्तर टैक्स एवं छब्बीस सेक्टर होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। फ्लॉपी डिस्क के सेक्टर में होता है तो फ्लॉपी डिस्क के सेक्टर में 128 बाइट होते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा प्रिंटर एक स्ट्रोक में एक लाइन प्रिंट करता है? तो लाइन प्रिंटर एक स्ट्रोक में एक लाइन प्रिंट करता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में अक्षर प्रिंट होता है? तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में एक स्ट्रोक में अक्षर प्रिंट होता है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बाइट कंप्यूटर की भंडारण क्षमता दर्शाने का कार्य करता है। एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? तो एक बाइट में आठ बिट्स होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। हॉफमैन कप का संबंध किस खेल से है? हॉफमैन कप का संबंध टेनिस से है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। किसी समयावधि में सामान्यतः एक वर्ष के दौरान विभिन्न क्षेत्रों के द्वारा कुल उत्पादित वस्तुओं एवं दी गई सेवाओं का कुल योग कहलाता है। तो राष्ट्रीय उत्पाद। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। राज्यपाल विधान परिषद में कितने सदस्य को मनोनीत कर सकता है? तो राज्यपाल विधान परिषद में एक बटे छः सदस्य को मनोनीत कर सकता है। दलदली एवं भूमध्य रेखीय उष्ण आर्द्रता वाली वनस्पति को किस वर्ग में रखा जाता है? तो दलदली एवं भूमध्य रेखीय उष्ण आर्द्रता वाली वनस्पति को लिथोफाइट में रखा जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। अटलांटिक महासागर की गर्म जलधारा कौन सी है? अटलांटिक महासागर की गर्म जलधारा गल्फ स्ट्रीम है। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर हो जाएगा। किस शासक ने स्वयं को लिच्छवी दोहित्र कहा है? तो लिच्छवी दोहित्र समुद्रगुप्त ने स्वयं को कहा है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बिहार में बिहार में गुप्त शक्ति के संगठन का श्रेय दिया जाता है। तो बिहार में गुप्त शक्ति संगठन का श्रेय चंद्रगुप्त द्वितीय को दिया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। चंपारण प्रसिद्ध है एक आंदोलन के कारण जिसका संबंध था। चंपारण प्रसिद्ध है एक आंदोलन के कारण जिसका संबंध था महात्मा गांधी से।
स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर काम करता है? स्टेथोस्कोप ध्वनि की धारा में रूपांतरण पर काम करता है। ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बहुत उच्च तापमान को मापने के लिए हम प्रयोग करते हैं। बहुत उच्च तापमान को नापने के लिए हम ताप वैद्युत तापमापी का प्रयोग करता है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो भारतीय संविधान में अनुच्छेद एक में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। ऑप्शन डी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बिहार में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई होती है। तो बिहार में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई गंगा के दक्षिणी पश्चिमी भाग में होती है। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। बिहार में अंतिम बार सात मार्च 2005 ईस्वी को राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था। उस समय बिहार के राज्यपाल थे। तो श्री बूटा सिंह उस समय बिहार के राज्यपाल थे। ऑप्शन सी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी रचना फणीश्वरनाथ रेणु की नहीं है? तो विदेशिया फणीश्वरनाथ रेणु की रचना नहीं है। तो ऑप्शन बी इसका राइट उत्तर हो जाएगा। तो आज इस वीडियो में हमने पूरे सौ प्रश्न bihar daroga mains के लिए किए। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। इसी तरह तथा edu teria test series लगाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।